तो चैप्टर आठ, ये जो लास्ट टॉपिक है वो हम करने जा रहे हैं न्यूमेरिकल एनालिसिस में, जिसमें सबसे पहले हमारे पास बीजीय और अबीजीय समीकरणों की परिभाषा है। बीजीय समीकरण, अगर कोई भी समीकरण इस प्रकार से हो जिसमें एफ एक्स बराबर जीरो के रूप में प्राप्त होता हो, एफ एक्स, एक्स का कोई भी एक फलन, जैसे a x square plus b x plus c या ए एक्स क्यूब प्लस पाँच एक्स बराबर जीरो या एक्स की पावर चार ए एक्स की पावर चार प्लस बी एक्स की पावर तीन प्लस सी एक्स स्क्वेयर बराबर पाँच, ये सभी समीकरणें जो हैं जिनमें एक्स और वाई चर दिए गए हों उन्हें हम बीजीय समीकरण कहते हैं। समीकरण, समीकरण का मतलब ये होता है कि तुलनात्मक अध्ययन है। बीजीय समीकरण का मतलब अगर हम तुलना एक बीजीय व्यंजक x या y या z के साथ करते हैं तो उसे हम बीजीय या algebraic equation कहते हैं। उसके बाद में आता है हमारे पास अबीजीय समीकरण। अबीजीय समीकरण या non algebraic equation. Non algebraic equation का मतलब है कि अगर कोई भी समीकरण ऐसी हो जिसमें त्रिकोणमिति का, लघुगणक का या चरघातांकी का उपयोग कर दिया जाए, जैसे a x square plus sine x बराबर जीरो या e की power x plus sine x plus log x बराबर जीरो, इस प्रकार की अगर तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है जिसमें x चर के साथ साथ लघुगणक, चरघातांकी या त्रिकोणमिति का उपयोग किया गया हो तो उसे हम अबीजीय समीकरण कहते हैं। हमने बीजीय समीकरणों के बारे में फर्स्ट ईयर में मैट्रिक्स की किताब में बहुत अच्छी तरीके से किया हुआ है। उसमें हमने ये किया था कि अगर समीकरणें दी गई हों तो द्विघात समीकरण को कैसे हल करें, उनके मूल क्या होते हैं, देकार्ते का नियम क्या था, वो थोड़ा बहुत रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले बीजीय समीकरणों में बीजीय समीकरण का मूल, मूल का मतलब है कि x का वह मान जिस पर दिया गया फलन या दी गई समीकरण संतुष्ट होती है उस बीजीय समीकरण का मूल कहलाती है। जैसे मान लो x क्यूब माइनस एक बराबर जीरो है, तो हमें पता है कि x का मान एक रखने पर एक का क्यूब माइनस एक बराबर जीरो यानी जीरो बराबर जीरो समीकरण संतुष्ट हो रही है, अर्थात x बराबर एक इस दी गई समीकरण का मूल है। यानी x का वह मान जिस पर दिया गया फलन या दी गई समीकरण संतुष्ट हो जाती है वह उस समीकरण के लिए मूल कहलाती है, रूट ऑफ इक्वेशन कहलाता है।
अगर कोई भी इक्वेशन जो है उसका रूट हमें गिवन हो तो इसका मतलब जैसे x बराबर a उसका किसी भी एक समीकरण का मूल दिया हुआ है तो इसका मतलब x minus ए से वह समीकरण पूर्णतः विभाजित होगी, अर्थात उसमें x minus ए का पूरा पूरा भाग जाता है। अब इसके कुछ एक नियम होते हैं हमारे पास। इन नियमों में सबसे पहला नियम यह है कि अगर द्विघात है हमारे पास समीकरण तो दो मूल प्राप्त होंगे, अगर त्रिघात समीकरण है तो तीन मूल प्राप्त होते हैं, और अगर चार घात की समीकरण है तो चार मूल प्राप्त होंगे। यानी मूलों की जो संख्या है वो रूट्स की जो नंबर ऑफ रूट्स हैं वो डिपेंड करते हैं हमारे पास इक्वेशन पर। algebraic equation जिस डिग्री की होगी उससे उतने ही हमारे पास रूट्स उसमें प्राप्त होंगे। अगर एक घात की कोई भी समीकरण है तो उसका एक ही मूल प्राप्त होगा। उसके बाद में सेकंड रूल ये है कि अगर एक रूट x बराबर अल्फा है तो x minus alpha से पूरा पूरा डिवाइड होगा, और जो रिमाइंडर आएगा हमारे पास, जो क्वोशेंट बचेगा, भागफल आएगा, वो उससे एक कम घात का बहुपद बनेगा या समीकरण प्राप्त होगी। तो जैसे x minus alpha अगर उसका एक रूट बन रहा है तो x minus alpha से पूरा पूरा विभाजित होगा, और जो भागफल आएगा वो हमेशा उससे एक कम घात का कोई भी मान प्राप्त होगा। तीसरा नियम हमने ये पढ़ा हुआ है कि अगर किसी समीकरण का एक मूल a plus iota B है तो उसका दूसरा मूल a minus iota b जरूर होगा। ये भी हमने नियम के अंदर किया हुआ है। इसी प्रकार एक ये भी हमारे पास नियम था कि अगर किसी समीकरण का एक मूल a plus under root B है तो दूसरा मूल जो होगा वो a minus under root B जरूर होगा। ये हमने समीकरणों के मूल ज्ञात करने के लिए कुछ नियम किए हुए हैं। भी अगर इनमें से कोई नियम लागू होता है तो वो अप्लाई करते हैं। बाद में हमने अन्य जो नियम थे उनका उपयोग किया था। इन नियमों को लिख लीजिए।